लगातार नए नए इनिसेटिव ले करके, थोड़ा रिस्क ले करके भी ये प्रयास कर रहा है कि ये जो दुनिया भर में संकट है, उसको से हम हमारे देश को कैसे बचा पाएं, इसका दुस्प्रभाव हमारे देश पर कम से कम कैसे हो, बड़ा कसोटी कान है, लेकिन आप सरके सब के आशिरवात से, आप सब के सहयोग से, अब तक तो हम बच पाएं हैं, ये इसलिए संभव हो पा रहा है, क्योंकि बीते आँट वर्सों में, हमने देश की अर्थेववस्ता की, उन कमियों को दूर किया है, जो रुकावटे पैदा करती थी, साथियों, इस देश में ऐसा मातामन बन रहा है, जिसमें खेती की, प्राइवेट सेक्टर की, छोटे और लगुद्योगों की ताकत बड़े हैं, ये देश में रोजगार देने वाले सबसे बड़े सेक्टर है, आज हमारा सबसे अधिक बल युवाओं के कौशल विकास पर है, स्किल डेवलोप्मेंट पर है, प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के तहट, देश के उद्योगों की जरूरतों के हिसाब से, युवाओं को ट्रेनिंग देने का एक बहुत बड़ा अभ्यान चल रहा है, इसके तहट अभी तक सवा करोड़ से अधिक युवाओं को स्किल इंडिया अभ्यान की मदद से ट्रेन किया जा चुका है, इसके लिए देश भर में कौशल विकास केंद्र खोले गए हैं, इन आठ वर्षोब हैं, केंद्र सरकार द्वारा उच्च सिक्षा के सेंकडों नए संस्थान भी बनाए गए हैं, हमने युवाओं के लिए स्पेस सेक्टर खोला हैं, ड्रोन पॉलिशी को आसान बनाया हैं, ताकि युवाओं के लिए देश भर में जादा से जादा आउसर बढ़ें, साथियों, देश में बड़ी संख्या में, रोजगार और स्वारोजगार के निर्बान में सबसे बड़ी रुकावट, बैंकिंग व्यवस्ता तक बहुत सीमित लोगों की पहुँच भी थी, इस रुकावट को भी हमने दूर कर दिया,